Hindi Tech News पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा PC Photo Editor के बारे में। तो इस ये जो एडिटर है ये PC Photo Editor है जो वंडरशेयर का है, फोटो फायर करके। ये फ्री नहीं है, इसके लिए थोड़ा पैसा देना पड़ता है। इसका अपग्रेड प्रीमियम वर्जन आपको ख़रीदना पड़ेगा। इस सॉफ्ट इस जो सॉफ्टवेयर है इसका जो है सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा है और सरल है यूज़ करने में। इसके लिए ना तो आपको कोडिंग की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही मतलब कि किसी भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत आपको इसमें नहीं पड़ेगी। बहुत ही सरल है और आप जैसा चाहें वैसा फ़ोटो आप इसमें एडिट कर सकते हैं। तो आज मैं इसी के बारे में बताऊंगा कि कैसे फ़ोटो एडिट इसमें करते हैं। तो चलिए, इसका नाम जो है ये देखिए वंडरशेयर फोटो फायर करके है। तो इसमें जो है एक आता है photo editor और दूसरा है फ़ोटो कटर और तीसरा है फ़ोटो इरेजर। ये तीन विभाग इसमें आते हैं, तीन भाग, जिसमें से photo editor है फ़ोटो का एडिट करने के लिए, और ये जो फ़ोटो कटर है ये जो है फ़ोटो के बैकग्राउंड को चेंज करने के लिए होता है, और ये जो फ़ोटो इरेजर है ये जो है फ़ोटो में से अनवांटेड चीज़ को हटाने के लिए होता है। तो मैं एक एक करके तीनों को बताऊंगा आपको। तो सबसे पहले photo editor के बारे में देखते हैं। तो देखिए ये photo editor का जो है विंडोज़ ओपन हुआ है। तो मैं एग्जांपल के लिए ये फ़ोटो है इसमें, मैं इसको ले लेता हूँ। ये देखिए, ये मैंने फ़ोटो लिया है जो है बहुत ही क्लीन फ़ोटो है, आप यहाँ पे देख सकते हैं इसको। अब जो है इस फ़ोटो में आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं बदलाव। तो ये जो है पहला इफ़ेक्ट्स करके है। ये इफ़ेक्ट में आप जो है फ़ोटो में कौन सा इफ़ेक्ट डालना चाहते हैं वो इफ़ेक्ट यहाँ पर है, आप उस हिसाब से डाल सकते हैं। जैसे कि ये देखिए, वो जो है पॉपुलर था, ये लोमो है। अगर आप ये लोमो में मान लीजिए क्लासिक है, इसको आप अगर क्लिक करते हैं तो ये देखिए इस तरीके से फ़ोटो जो है थोड़ा चमकीला हो गया है। तो ये जो है ये तो नॉर्मल बेसिकली सब में होता है, इसके बारे में तो आप जानते होंगे, और मोबाइल में फ़ोटो एडिट करते समय ये तो आप किए ही होंगे, तो इसके बारे में तो आपको पता ही है, क्या बताऊं मैं। ये देखिए ऊपर ये दूसरा सेकंड ऑप्शन है जो क्रॉप का ऑप्शन है। आप जो है किसी भी साइज में फ़ोटो को क्रॉप कर सकते हैं, काट कर कट कर सकते हैं और उसको जैसा चाहें वैसा बना सकते हैं। तीसरा एडजस्टमेंट ऑप्शन है, यहाँ पर देखिए temperature, hue, brightness, contrast, shadow, highlight आदि कितने भी हैं, आप उस हिसाब से यहाँ पर कर सकते हैं इसको एडजस्टमेंट, जैसा आप चाहें वैसा।
अगर आप जैसे अभी मैंने ये इसका ये बढ़ाया, अगर आप इसको नहीं चाहते हैं तो आप इसको यहाँ से विंडो कर सकते हैं। ये देखिए, ये अभी पहले का हो गया है। इसके बाद इसमें देखिए कलर बैलेंस है। कलर बैलेंस पे अगर आप क्लिक करते हैं तो जो कलर आप चाहेंगे वो कलर, अब देखिए मैंने येलो किया तो ये देखिए येलो हो गया, यहाँ पर करोगे तो ये होएगा। तो इस तरीके से आप जो कलर चाहें वो कलर आप यहाँ पे इससे यूज़ कर सकते हैं। दूसरा है स्प्लाइट, स्प्लाइट टू नाइट है। इसमें जो है दो विभाग, एक हाईलाइट है एक शेडो है। तो अगर आप शेडो में मैं समझ लीजिए रेड करता हूँ तो ये देखिए ये शेडो रेड हो गया है, और इसमें अगर मैं ग्रीन करता हूँ तो ये देखिए ये कुछ इस तरीके से बन जाता है फ़ोटो। इसके बाद तीसरा थ्री वे है। ये थ्री वे में आप चूज़ कर सकते हैं। देखिए जैसे कि ये मैं ये चूज कर लिया यहाँ पे, और इसमें जो है रेड कर लेता हूँ, और इसमें जो है येलो। तो ये देखिए इस तरीके से फ़ोटो में आप डाल सकते हैं। तीसरा है टोन कर्वे। ये टोन कर्वे जो है फ़ोटो को साइज़ देखा जाता है, कहाँ से कहाँ तक फ़ोटो को किस जगह को हाईलाइट करना है उस फ़ोटो को ये होता है। ये देखिए इसको आप यहाँ से कर सकते हैं जैसा चाहें वैसा। तीसरा है क्रिएटर, क्रिएटिव ब्लर है। आप यहाँ पे जैसे अब ये मधुमक्खी है या फिर जिस भी भाग को आप ब्लर करना चाहते हैं उस भाग को आप यहाँ से ब्लर कर सकते हैं। ये देखिए, या तो ऐसे में ब्लर कर सकते हैं या फिर ऐसे में ब्लर कर सकते हैं। ये फंक्शन तो आपको मोबाइल में भी मिलता है ये सब करने के लिए, लेकिन इस photo editor का क्या खास है वो मैं आपको बताऊंगा। तो ये देखिए ये है फ्रेम, तो फ्रेम भी आप ऐड कर सकते हैं जैसा चाहें वैसा। ये देखिए, तो ये तो photo editor जो है ये नॉर्मली है जो आप मोबाइल में भी देख सकते हैं और अदर सॉफ्टवेयर में भी आपको ये सब मिल जाएगा। ये देखिए ये बहुत ही अच्छा कैनवास है, आप इसमें भी कर सकते हैं। इसके बाद ये यहाँ पर देखिए ये इफ़ेक्ट्स हैं, कुछ स्पेशल इफ़ेक्ट्स हैं। अगर आप इनमें से कोई इफ़ेक्ट्स डालना चाहते हैं तो देखिए इस तरीके से आप इफ़ेक्ट्स इसमें आ जाएगा। ये देखिए जो आपको पसंद आएगा इफ़ेक्ट्स वो इफ़ेक्ट्स आप डाल सकते हैं। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए जैसे मैंने पहला ये किया तो ये इफ़ेक्ट जो है इस तरीके से आया कि जो फ्लावर है ये फूल पूरी तरह से मतलब नहीं दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर देखिए नीचे कैपेसिटी करके लिखा हुआ है, आप इस कैपेसिटी को कम कर दीजिए। तो ये देखिए और कम कर दीजिए तो ये जो है फ्लावर को दिखाई देने लगेगा। ये देखिए इतना इतना रखेंगे तो ये फ्लावर दिख रहा है।
यहाँ से आप देखिए soft light, hard light, vivid, liner, colour date, आप जो चाहें यहाँ से इसको और भी शेप में दे सकते हैं। तीसरा है इसमें लिखने के लिए, ये जो है आप कहीं भी कोई भी चीज़ लिख सकते हैं एडिट करके यहाँ पे। अब देखिए जैसे मैं यहाँ पे लिखा ब्रिजेश यादव, इस तरीके से आप जो है जो चाहें वो लिख सकते हैं। और यहाँ से आप इसका जो है कलर चेंज कर सकते हैं, जो कलर रखना चाहें आप इसका राइटिंग का वो कलर आप यहाँ पे रख सकते हैं। टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे इसका कलर चेंज कर दीजिए। ये देखिए यहाँ से आप इसको फॉन्ट को चूज़ कर सकते हैं, कौन सा फॉन्ट रखना है। यहाँ से बहुत सारे फॉन्ट्स अवेलेबल हैं। ये देखिए यहाँ से जो फॉन्ट्स आप चाहते हैं वो फॉन्ट्स रख सकते हैं। ये देखिए, और ये जो है ये हॉरिजॉन्टल है, ऐसा करेंगे तो यहाँ पे, ऐसा करेंगे तो यहाँ पे, ऐसा करेंगे तो यहाँ पे, ये जो है इसका जगह बदलता है। ये तो एक नॉर्मली था। अब यहाँ पे और भी ऑप्शन है जहाँ से आप कलर ये सब इसका बदल सकते हैं, जो टेक्स्ट लिखते हैं उसका। तो ये तो इसके अंदर था जो हर हर photo editor में होता है बेसिकली, तो इसलिए इसको मुझे जो है बताना पड़ा आपको। लेकिन इसका जो मेन फीचर है, जो सबसे अच्छा जो है, जिसमें आपको मतलब ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, जैसे कि फ़ोटो का बैकग्राउंड हटा करके फ़ोटो को दूसरे बैकग्राउंड लगाना, वो सबसे इसका स्पेशल पार्ट है जिसको मैं बताऊंगा आपको, अगले वीडियो में बताऊंगा उसके बारे में। यहाँ पर नीचे देखिए ये सिंगल है और ये जो है डबल है। तो अगर आप इसको करते हैं तो यहाँ पर आपका ओरिजिनल है बिफोर और ये है आफ्टर। जो आप ये मेड बनाएंगे इसको फ़ोटो को, वो आप यहाँ देख सकते हैं, और जो ओरिजिनल फ़ोटो है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। इसके बाद फ़ोटो आपका तैयार हो जाएगा तो आप इसको यहाँ से सेव कर सकते हैं क्लिक करके। तो ये हो गया इसका जो है नॉर्मली photo editor का। अब इसका जो है सबसे स्पेशल जो है, जिसके बारे में मैं ख़ास करके आपको बताना चाहता था, वो है इसका ये फ़ोटो कटर। ये फ़ोटो कटर का मैं आपको अगले वीडियो में बता रहा हूँ, आप उसको देखिएगा। मैं फ़िलहाल इसका बेसिकली बता देता हूँ कि फ़ोटो कटर ऐसा है कि इसमें आपको फ़ोटो का बैकग्राउंड हटाने के लिए ऐसा चूज नहीं करना पड़ता है। आपका जो बैकग्राउंड है बस उसमें ऐसा एक लाइन खींच दीजिए, वो सारा बैकग्राउंड आपका तुरंत क्लियर हो जाएगा।
और, और अदर जो ये बैकग्राउंड क्लीन करने के लिए जो अदर ये फ़ोटो एडिटर्स होते हैं, उसमें जो है बैकग्राउंड को क्लीन करने के लिए बहुत बारीकी से उसको पूरा उतना चुनना पड़ता है, चुन चुन के मिटाना पड़ता है। लेकिन ये photo editor में ऐसा नहीं है। इसमें बैकग्राउंड में सिर्फ एक आप लाइन खींचेंगे तो वहाँ का पूरा बैकग्राउंड हट जाता है और कहीं से भी ऐसा नहीं लगेगा कि ये फ़ोटो कहीं और से उठाकर लाया गया है या इसका बैकग्राउंड चेंज किया गया है। ये ओरिजिनली आपको दिखाई देगा। तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता रहा हूँ, आप देख सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर हमको बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।